कहानी की शुरुआत में हम एक बीच में सैमी नाम के एक ओल्ड टर्टल को देखते हैं, जो कि आज काफी खुश था क्योंकि वो जल्द ही ग्रैंडपा बनने वाला है। वो अपनी कहानी अपनी जुबानी बताता है और कहता है कि उसकी जन्म आज से 50 साल पहले इसी बीच पर हुआ था और जब वो पैदा हुआ था तब ये बीच एक डेजर्टेड हुआ करता था। पैदा होते ही सभी टर्टल के बच्चे अंडे से निकलकर समंदर के अंदर जाने लगते हैं, लेकिन वो उसी गड्ढे में फंस जाता है और काफी कोशिश करने के बाद भी वहाँ से निकल नहीं पाता। तभी वहाँ पर एक शिकारी पक्षी आकर उसे शिकार करके अपने साथ लेकर जाता है, लेकिन वो किसी तरीके से उसके चोंच से अपने आप को छुड़ाकर नीचे गिर जाता है। नीचे उसकी मुलाकात सैली नाम की एक फीमेल टर्टल से होता है, जो कि उसे उसके साथ समंदर में जाने के लिए कहती है, लेकिन थकान की वजह से सैमी उठ नहीं पाता और वो वहीं पर ही गिरा रहता है। अब ऐसे ही उसे वहाँ पर पड़े हुए रात हो जाती है और वो सपने में देखता है कि एक शिकारी पक्षी आकर उसे शिकार कर रहा है, इसलिए डर कर वो नींद से उठता है और वो देखता है कि वहाँ पर वो अकेला है, जिस वजह से वो समंदर में जाने की कोशिश करता है, लेकिन हिम्मत नहीं जुटा पाता। तभी समंदर से एक लहर आकर उस लकड़ी के टुकड़े को अपने साथ बहाकर लेकर जाता है, जिसके ऊपर सैमी बैठा हुआ था। सैमी पूरी रात उस लकड़ी के टुकड़े के ऊपर समंदर में बहता रहता है। सुबह होते ही वो फिर से पानी में जाने की कोशिश करता है, लेकिन वो फिर से हिम्मत नहीं जुटा पाता। तभी वहाँ पर और एक लकड़ी के ऊपर तीन और Sea turtle आ जाते हैं, जो कि सैमी से उम्र में काफी बड़े थे। वो लोग सैमी को छोटा समझकर उसका मजाक उड़ाते हैं और उसे डराने की भी कोशिश करते हैं। एक कहता है कि समंदर के अंदर बहुत सारे जीव रहते हैं जो कि तुम्हें खाने के लिए बेताब हैं, जिसको सुनकर सैमी काफी डर जाता है। तभी उनमें से और एक समझदार Sea turtle सैमी से कहती है कि तुम्हें किसी की बातों पर भरोसा नहीं करनी चाहिए और अपनी जिंदगी को अपनी तरीके से ही जीनी चाहिए, जिसके बाद वो उसे गुड लक कहकर वहाँ से चले जाते हैं। अब इन सारी बातों को सुनकर सैमी पानी के अंदर जाने का फैसला करता है, लेकिन जब वो पानी की तरफ देखता है तभी एक पिराना मछली उसके ऊपर हमला कर देता है, लेकिन वो किसी तरीके से उस मछली से बच जाता है। वो देखता है कि पानी के अंदर कई सारे खतरनाक क्रिएचर है, इसलिए वो डर के मारे उस लकड़ी के ऊपर ही बैठा रहता है। दूसरी तरफ हम रे नाम के और एक Sea turtle को देखते हैं, जो कि सैमी की तरह ही अकेला था। वहाँ पर वो कई सारे Sea turtle के ग्रुप के साथ मिलने की कोशिश करता है, लेकिन कोई भी उसे अपने ग्रुप में शामिल नहीं करता। तभी वो सैमी को देखकर उससे मदद मांगता है और सैमी उसे अपने साथ ले लेता है। यहाँ पर उन दोनों को एक दूसरे के बातों से पता चलता है कि वो दोनों उसी बीच पर सेम डे पर पैदा हुआ है, जिससे सैमी को लगता है कि रे शायद उसका भाई है, जिसके बाद वो दोनों एक दूसरे के साथ ही अपना ज्यादातर वक्त स्पेंड करने लगते हैं। इसी बीच वो दोनों एक साथ समंदर में भी जाते हैं और समंदर की खूबसूरती को देखकर उन्हें काफी अच्छा लगता है। और यहाँ पर वो दोनों एक दूसरे के साथ काफी मस्ती भी करते हैं और वो दोनों समंदर में रहने वाले जीवों और मछलियों के साथ दोस्ती भी करते हैं। जिसके बाद ऐसे ही कुछ और दिन गुजर जाता है और वो दोनों अभी काफी बड़े हो चुके थे।
रे एक दिन सैमी से कहता है कि हम काफी बड़े हो चुके हैं, इसलिए हमें अपनी पार्टनर चुनना होगा ताकि हम अपने फैमिली को आगे ले जा सकें। साथ ही साथ वो सैमी से ये भी पूछता है कि क्या वो किसी को पसंद करता है, जिसमें सैमी पहले तो कुछ भी नहीं बताता, पर उसके बार बार रिक्वेस्ट करने पर वो उसे सैली के बारे में बताता है। सैली दरअसल वही Sea turtle है जिसने बचपन में सैमी को बचाने की कोशिश की थी, लेकिन उस दिन के बाद से सैमी सैली के साथ कभी भी नहीं मिला और उसे ये भी पता नहीं है कि सैली समंदर के किस हिस्से पर रहती है। रे उससे कहता है कि ये समंदर काफी छोटा है, इसलिए एक न एक दिन उसकी मुलाकात जरूर उसके साथ होगी। इसके बाद ऐसे ही फिर से कुछ और दिन गुजर जाता है और हमें पता चलता है कि सैमी अभी भी सैली को याद करता है। सैमी को परेशान देखकर एक दिन रे सैमी को उसके ऑक्टोपस दोस्त के पास लेकर जाता है, जहां पर दोनों ऑक्टोपस के टेंटिकल पर बैठकर काफी मस्ती करते हैं। अब थोड़ी देर में समंदर के पानी में क्रूड ऑयल मिलने लगता है, जिससे समंदर में रहने वाले जीवों को काफी नुकसान होता है और पानी के अंदर अंधेरा छा जाता है। सैमी और रे अभी तक कुछ समझ भी नहीं पा रहे थे कि ये सब कुछ किस लिए हो रहा है, इसीलिए वो दोनों पानी के ऊपर जाते हैं और देखते हैं कि ऊपर एक शिप पलटा हुआ था जिसमें क्रूड ऑयल लेकर जाया जा रहा था। सैमी और रे ने पहली बार किसी इंसान को देखा था और इस दिन के बाद से ही उनका बुरा वक्त शुरू हो जाता है। एक दिन जब वो दोनों अपने राफ्ट पर सोए हुए थे, तभी उनका राफ्ट पूरी तरीके से टूट जाता है, जिससे वो दोनों पानी में गिर जाते हैं। कुछ मछुआरे वहाँ पर मछली पकड़ने के लिए आए थे, जिन लोगों के फेंके हुए जाल में सैमी फंस जाता है। रे उसे बचाने की कोशिश करता है, लेकिन वो भी दूसरे एक जाल में फंस जाता है। इसके बाद उन्हें एक जहाज के ऊपर लाया जाता है, जहां से होकर सैमी किसी तरीके से भागने की कोशिश करता है, लेकिन कुछ सामानों के बीच में आकर फंस जाता है। कुछ देर तक धूप में वहां पर फंसे रहने की वजह से वो डिहाइड्रेट होकर वहां पर बेहोश हो जाता है। तभी एक आदमी वहां पर आकर उसे उठाता है और उसे मरा हुआ समझकर उसे फेंक देता है। हम देखते हैं पानी में जाने के बाद भी सैमी होश में नहीं आ रहा था और वो काफी देर तक वहीं पर ही बेहोश पड़ा रहता है। कुछ ही देर में वहां पर एक डॉल्फिन आकर उसे होश में लाने में मदद करता है और सैमी किसी तरीके से उस समंदर के किनारे पर आ जाता है, पर थकान की वजह से वो वहीं पर ही बेहोश हो जाता है। रात को एक कपल की नजर सैमी के ऊपर पड़ता है और वो सैमी को उनके साथ लेकर जाता है। अगली सुबह सैमी की जब आंख खुलती है तभी वो अपने सामने एक इंसानी बच्चा, उसकी माँ और एक बिल्ली को देख पाता है। वो फैमिली सैमी को काफी प्यार कर रहा था और उसे खाना भी दे रहा था, लेकिन उनकी बिल्ली फ्लैपी को सैमी के ऊपर काफी जलन होता है, क्योंकि उसे लग रहा था कि सैमी के आने के बाद वो ह्यूमन फैमिली उसके ऊपर ध्यान नहीं दे रहा है। इसीलिए वो सैमी से कहता है कि तुम्हें इंसानों के ऊपर भरोसा करना नहीं चाहिए, क्योंकि वो लोग मौका आने पर तुम्हें अपनी दावत बना सकते हैं। अब रात को उस बच्चे को जब उसकी माँ कहानी सुना रही थी, तभी फ्लैफी सैमी के पास आकर उससे पूछता है कि उसने यहाँ से भागने का क्या फैसला किया। सैमी को दरअसल उसकी बातों पर भरोसा नहीं हो रहा था और उसे यहाँ पर काफी प्यार भी मिल रहा था, इसीलिए वो यहाँ से जाना नहीं चाहता था।
जिसके बाद फ्लैपी उसे अपनी कहानी सुनाता है और कहता है कि वो भी समंदर से बचकर उसी की तरह ही यहाँ पर आया है। खैर, एक दिन सैमी बीरा नाम की और एक Sea turtle से मिलता है। बीरा उसे बताती है कि वो लोग यहाँ पर जानवर की तरह कैद है और इंसान जब चाहे उनके ऊपर ज़ोर दिखाते हैं। उसी दिन बीरा को समंदर में छोड़ दिया जाता है क्योंकि वो और सैमी एक साथ नहीं रह सकते थे। दूसरी तरफ़ फ्लैपी इस मौके का फ़ायदा उठाकर सैमी से झूठ कहता है कि बीरा को इंसानों ने इसलिए छोड़ दिया क्योंकि उसकी खाल मोटी हो चुकी थी और इसीलिए उसकी टर्टल सूप नहीं बनाया जा सकता था और अब क्योंकि सैमी की खाल नरम है, इसीलिए उसका टर्टल सूप बनाया जाएगा। उसी रात उस बीच में कुछ पुलिस ऑफिसर आकर उन सभी लोगों को वहाँ से भगा देते हैं। फ्लैपी सैमी के पास आकर कहता है कि यही सही मौका है, तुम यहाँ से भाग सकते हो, जिसके बाद सैमी वहीं पर ही छुप जाता है। इसके बाद ऐसे ही कुछ और दिन गुजर जाता है और सैमी अभी तक उस आइलैंड पर ही अकेला था, इसलिए वह थक हार कर समंदर के अंदर चला जाता है और लकड़ियों को खाकर अपना पेट भरता है। इसी बीच तूफ़ान से एक प्लास्टिक उड़कर उसके ऊपर आकर गिरता है, जिससे वो प्लास्टिक के अंदर फंस जाता है। तभी वहाँ पर बीरा आकर उसकी मदद करती है और उसे किसी तरीके से उस प्लास्टिक से बाहर निकालती है। अब बीरा के साथ फिर से मिलकर सैमी को काफ़ी अच्छा लगता है। यहाँ पर बीरा उसे समंदर की गहराइयों में लेकर जाती है, जहाँ पर कई सारे सी फ़ूड थे। अब जब वो दोनों वहाँ पर खाना खा रहे थे, तभी वो एक Sea turtle को भागते हुए देख पाते हैं, जिसके पीछे एक शार्क पड़ा हुआ था। सैमी उस Sea turtle को उस शार्क से बचने में मदद करता है और उसे लेकर एक छोटे से गुफा के अंदर घुस जाता है। दूसरी तरफ़ बीरा भी कैरेटा जानती थी, इसीलिए वो उस शार्क को मारकर वहाँ से भगा देती है। इसके बाद बीरा उन दोनों को सही सलामत एक जगह पर छोड़कर वहाँ से चली जाती है। अब सैमी को उसके साथ बात करके पता चलता है कि वो और कोई नहीं बल्कि सैली है, जिसके साथ सैमी बचपन में मिला था। सैली भी उसे पहचान लेती है, जिसके बाद वो दोनों एक साथ समंदर में घूमने लगते हैं। इसी बीच सैमी सैली से कहता है कि वो पूरे दुनिया के समंदर में घूमना चाहता है, जिसको सुनकर सैली भी उसके साथ घूमने के लिए तैयार हो जाती है। यहाँ पर सैमी सैली से कहता है कि उन्हें पूरे दुनिया के समंदर को घूमने के लिए सीक्रेट पैसेज की ज़रूरत है, जिस वजह से वो दोनों सीक्रेट पैसेज की तलाश में वहाँ से निकल जाते हैं। रास्ते में वो एक सील से इसके बारे में पूछते हैं, लेकिन उसे सीक्रेट पैसेज के बारे में कुछ भी पता नहीं था। पर वो उन दोनों को इंसानी जहाजों के पास जाने के लिए कहता है, जहाँ से उन्हें कुछ क्लू मिल सकता है। जिसके बाद वो दोनों कुछ मछुआरों के जहाज़ के पास पहुँचते हैं, लेकिन उन्हें वहाँ पर कुछ भी नहीं मिलता। इसीलिए वो दोनों आगे बढ़ते हैं और आगे जाकर वो लोग मीठे पानी तक पहुँच जाते हैं, जहाँ पर उन्हें कई सारे अजीब अजीब क्रिएचर भी देखने को मिलते हैं। इसी बीच एक पिराना मछलियों का झुंड उनके पीछे पड़ जाते हैं, लेकिन इससे पहले कि वो मछलियाँ सैमी को कुछ नुकसान पहुंचाते, तभी वहाँ पर एक ईगल आकर सैमी को अपने साथ अपने घोंसले में लेकर जाता है। पेड़ के ऊपर से सैमी एक जहाज़ को देखता है, तभी वो पेड़ टूट जाने की वजह से वो नीचे पानी में गिर जाता है। वो दोनों एक दूसरे के साथ फिर से मिल गए थे, जिसके बाद वो दोनों उस जहाज़ का पीछा करते हैं, लेकिन उस जहाज़ में लगे हुए पंख में फंसकर वो दोनों एक दूसरे के साथ बिछड़ जाते हैं। सैमी सैली को ढूँढने की काफ़ी कोशिश करता है और इसी चक्कर में वो समंदर के काफ़ी अंदर पहुँच जाता है।
धीरे धीरे वक्त गुजरता है और वो अभी सैली को ढूंढते हुए अंटार्कटिका तक पहुंच चुका था, लेकिन ठंड की वजह से उसकी हालत काफी खराब हो रही। तभी वहां पर कुछ इंसान उसे देख लेते हैं और उसे रेस्क्यू करके एनिमल हॉस्पिटल में लाया जाता है। यहाँ पर सैमी इतने दिनों के बाद सैली से मिलता है, जिसको भी उन इंसानों ने रेस्क्यू किया हुआ था। सैमी उससे बात करने की कोशिश करता है, लेकिन तब तक वो इंसान सैली को लेकर वहाँ से चले जाते हैं। आगे सैमी की मुलाकात फ्लैपी नाम की उसी बिल्ली से होता है, जिसके साथ वो मूवी के स्टार्टिंग में बीच साइड में मिला था। उस बिल्ली की मालकिन सैमी को पहचान लेती है और उसे फिर से समंदर में छोड़ देती है। अब समंदर में सैमी जब भटक रहा था, तभी दो Sea turtle उसके पास आकर एक टर्टल को पिंजरे से निकालने में उसकी मदद मांगती है। सैमी जब उनके साथ जाता है तभी वो देखता है कि वो टर्टल और कोई नहीं बल्कि उसका दोस्त रे है, जिसके बाद वो उसे किसी तरीके से वहाँ से फ्री करता है। रे सैमी को अपनी पार्टनर रीटा से मिलाता है, जिसके साथ बात करने के दौरान सैमी उसे सैली के बारे में बताता है, जिसको सुनकर रीटा उससे कहती है कि उसने कुछ ही देर पहले सैली को यहाँ से जाते हुए देखा। सैमी उस रास्ते से होकर आगे बढ़ता है और आगे जाकर वो सैली को एक दूसरे Sea turtle के साथ देखता है, जिससे उसे काफी बुरा लगता है और वो सैली से मिलने के लिए नहीं जाता। पर तभी उसे पता चलता है कि वो दूसरा टर्टल और कोई नहीं बल्कि रॉबी है, जो सभी फीमेल टर्टल के साथ फ्लर्ट करता है और वो सैली के साथ भी फ्लर्ट कर रहा था, जिसको जानने के बाद सैमी काफी खुश होता है और वो और सैली एक दूसरे को अपनी पार्टनर चुनते हैं। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर हमें फिर से प्रेजेंट टाइम को दिखाया जाता है, जहां पर सैमी और रे अपने बच्चे को समंदर में लेकर जा रहे थे। इसी बीच एक टर्टल गड्ढे से बाहर नहीं आ पा रहा था और सैमी को उसको देखकर अपने बचपन की याद आती है और दोस्तों इसी के साथ ही इस मूवी की कहानी खत्म हो जाती है।